Hello future teachers, welcome to Teacher World. तो आज हमारा gk का बिहार GK Special का थर्ड पार्ट है। आज हम टॉप 20 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और कमेंट करके आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम सीडीपी की क्लासेस भी करवा रहे हैं। अगर आप बिहार सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं तो सीडीपी की क्लासेस चल रही हैं, इसके अलावा करंट अफेयर की क्लासेस चल रही हैं और बिहार gk की क्लासेस मैं ले ही रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा वो है, बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? बिहार में हमें बताना है कि सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला मीन्स कि सबसे ज़्यादा साक्षर पढ़े लिखे लोग अगर हम कहें तो किस जिले में है। ऑप्शन नंबर ए है Rohtas, B Nawada, C Patna, D Darbhanga. तो जो रोहतास जिला है हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो रोहतास जिला है ये सर्वाधिक साक्षर जिला है। इसमें अगर हम साक्षर देखें तो 73.37% लोग साक्षर हैं। जो लिटरेसी रेट है यहाँ वो 73.37% है। इसके अलावा ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कम साक्षर देश, सबसे बिहार का आ, सबसे कम साक्षर जिला कौन सा है, सबसे कम लिटरेसी जहाँ है तो वो जिला कौन सा है, तो वो है पूर्णिया। पूर्णिया जिला के बारे में आपने सुना होगा, पूर्णिया जिला जो है वो सबसे कम साक्षर लोग यहाँ हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, बिहार राज्य में वर्तमान में कुल कितने जिले हैं? ये आप सबको पता होगा कि बिहार राज्य में कुल कितने जिले हैं, 36, 37, 38 या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो बिहार राज्य में जिलों की संख्या है वो कितनी है, 38 है। लेकिन आपको ये बताना है कि इसमें सबसे बड़ा जिला कौन सा है। हम अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखें तो बिहार राज्य में 38 जिलों में से सबसे बड़ा जिला कौन सा है, तो मैं आपको बताती हूँ। अगर हम जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो जनसंख्या में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस जिले में, मैंने अपने पिछली क्लास में बताया था। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या बिहार के किस जिले में है। मैं क्षेत्रफल की दृष्टि से बताती हूँ। क्षेत्रफल की दृष्टि से जो पश्चिमी चंपारण जिला है, पश्चिमी चंपारण जिला, पश्चिमी चंपारण ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है बिहार राज्य का। ये कितनी इसकी क्षेत्रफल है, तो इसकी क्षेत्रफल हम देखें तो पाँच हजार दो सौ, पाँच हजार दो सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है। इसकी क्षेत्रफल कितनी है, तो 5228 वर्ग किलोमीटर इतनी इसकी क्षेत्रफल है। इसके बाद हम देखें तो इसके बाद सेकंड नंबर पे कौन सा जिला आता है, तो पटना जिला आता है, 3200 कुछ उसकी क्षेत्रफल है। तो ये आपको बात ध्यान रखनी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार डैश का सबसे बड़ा उत्पादक है। ऐसा कौन सा फल है इसमें, लीची, केला, आम या अंगूर, जिस बिहार में सबसे ज़्यादा उत्पादन होती है उसकी? तो जो लीची है, लीची की उत्पादन बिहार में सबसे ज़्यादा होती है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था बिहार में किस जिले में केला ज़्यादा होता है, ये आप कमेंट करके मुझे बताएंगे। तो लीची, लीची का, बिहार की लीची को, बिहार की किस लीची को, तो बिहार की शाही लीची, शाही लीची जो बिहार की है, शाही लीची, इसको जीआई टैग मिला है, जीआई टैग मिला है। जो बिहार की शाही लीची है इसे जीआई टैग मिला है। जीआई टैग मीन्स भौगोलिक संकेत जिसे हम कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि किस जगह पे कौन सी चीज़ें उत्पाद उत्पादन होती है तो उसे हम जीआई टैग कहते हैं। जीआई टैग जो मिलता है इसे 2018 में, जो शाही लीची है बिहार की, इसे 2018 में जीआई टैग मिला है। इसके अलावा बिहार के आम को भी जीआई टैग मिला है। बिहार के कौन सा आम है? बिहार का एक आम है जिसका नाम है जर्दालू आम। आप लोगों ने सुना है अगर इसका नाम तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जर्दालू आम को भी, बिहार के जर्दालू आम को भी शाही जीआई टैग दिया गया है। तो ये है, ये कुछ बातें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार दिवस 2022 की थीम क्या थी? जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर साल 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है। और बिहार दिवस कब से मनाया जाता है, कब से इसकी स्टार्टिंग हुई थी, तो 2010 से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसको शुरुआत की थी बिहार दिवस मनाने की। तो 2022 में जो बिहार दिवस मनाया गया, हर साल जब दिवस मनाया जाता है, कोई भी दिवस मनाया जाता है तो उसका एक थीम रखा जाता है। तो 2022 में जो बिहार दिवस मनाया गया उसका थीम क्या था? जल ही जीवन है, जल जीवन हरियाली, जल बचाओ या जल जीवन खुशहाली। तो जो बिहार दिवस 2022 मनाया गया उसका थीम था जल जीवन हरियाली। लेकिन कमेंट करके आप बताएंगे कि जो बिहार दिवस 2023 मनाया गया, 2023 कब मनाया गया? 22 मार्च, 22 मार्च 2023 को बिहार दिवस 2023 मनाया गया। इसका थीम क्या था? इसका थीम मैं आपको बता देती हूँ। इसका थीम था युवा शक्ति, इसका थीम था 22 मार्च 2023 को जो बिहार दिवस मनाया गया, इसका थीम था युवा शक्ति बिहार की प्रगति, युवा शक्ति बिहार की प्रगति।
तो ये बिहार दिवस से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स थे, ये आपको ध्यान रखनी है। ये दोनों ही थीम आपको ध्यान रखनी है, 2022 में क्या थीम था और 2023 में क्या थीम था, क्योंकि करंट अफेयर में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है? तो आपको बताना बिहार के उप मुख्यमंत्री कौन है? डॉक्टर चंद्रशेखर, नरेंद्र मोदी, राजनाथ सिंह, तेजस्वी यादव। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो तेजस्वी यादव हैं वो क्या है, बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं। इसके अलावा हम बात करें तो डॉक्टर चंद्रशेखर कौन है? तो डॉक्टर चंद्रशेखर बिहार के शिक्षा मंत्री हैं। बिहार के शिक्षा मंत्री हैं कौन? डॉक्टर चंद्रशेखर। इसके अलावा आप सबको पता है कि नरेंद्र मोदी कौन है। कमेंट करके आप बताएंगे कि राजनाथ सिंह कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। इनमें से कौन से पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं? जस्टिस जस्टिस चंद्रचूड़, संजय करोल, विनोद चंद्रन या डॉक्टर चंद्रशेखर। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? विनोद चंद्रन है। पटना उच्च न्यायालय की हम स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तीन फरवरी तीन फरवरी 1916 में पटना हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? आपको बताना है बिहार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। ऑप्शन नंबर ए है सोमेश्वर श्रेणी, खड़गपुर की पहाड़ी, कैमूर का पठार, गया की पहाड़ी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए, आप बीपीएससी जब भी पेपर कंडक्ट कराती है तो वो पांच ऑप्शंस देती है और ये बीपीएससी का ही क्वेश्चन है, बीपीएससी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। तो आपको बताना है पटना हाई कोर्ट सॉरी बिहार की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोमेश्वर जो श्रेणी है यह बिहार की सर्वोच्च चोटी है। यह हिमालय पर्वत श्रृंखला की शिवालिक, जो शिवालिक श्रृंखला है इसका भाग है, आपने सुना होगा। इसके अलावा ये चोटी है कहाँ? तो ये चोटी पश्चिमी चंपारण में, कहाँ है? तो पश्चिमी चंपारण जिले में, पश्चिमी चंपारण जिले में यह चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, महात्मा गांधी पर चंपारण सत्याग्रह के लिए कब अभियोग चलाया गया था? तो चंपारण सत्याग्रह के लिए कब अभियोग चलाया गया था? तो 1917 में। इसके अलावा चंपारण सत्याग्रह जो हुआ था वो महात्मा गांधी ने क्यों किया था, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो चंपारण जिले से हुई थी, बिहार के चंपारण जिले से। और क्यों हुई थी? किसानों के विद्रोह के, मतलब किसानों का कुछ विद्रोह था, नील की खेती को लेकर वो विद्रोह था, उसलिए चंपारण सत्याग्रह चलाया गया था।
बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम का टैगलाइन क्या है? आपको इसका टैगलाइन बताना है। बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम जो है उसका टैगलाइन आपको बताना है। उज्जवल बिहार, हम सबका बिहार, ब्लिसफुल बिहार या बिहार इज द बेस्ट. तो इसका जो टैगलाइन है वो है blissful Bihar. Option number C हमारा क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ब्लिसफुल बिहार इसका टैगलाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंद्रहवीं भारतीय जनगणना 2011 का आदर्श वाक्य क्या है? देखिए कोई भी अगर जनगणना से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा तो 2011 के जनगणना से ही रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा। तो आपको ये बताना है 2011 में जो जनगणना हुई थी उसका टैगलाइन क्या था, आदर्श वाक्य क्या था उसका? हमारा भविष्य, हमारी जनगणना भविष्य, विकास के लिए जनगणना या हमारी जनगणना। तो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या टैगलाइन था? Our census, our census our future. इसका टैगलाइन था our census our future, मतलब हमारी जनगणना हमारा भविष्य। इसका टैगलाइन क्या था? हमारी जनगणना हमारा भविष्य। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 11, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार राज्य जनसंख्या के अनुसार, हमें क्या बताना है, जनसंख्या के अनुसार देश में कौन से स्थान पर आता है। मीन्स कि जो जनसंख्या है बिहार राज्य की कितनी है, जनसंख्या के अनुसार जो हमारे देश में बिहार किस नंबर पे आता है ये आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा तृतीय, यानी कि थर्ड नंबर पे आता है। इसके अलावा हम बात करें तो फर्स्ट नंबर पे कौन आता है, तो जनगणना के अनुसार, सॉरी जनसंख्या के अनुसार सबसे ज़्यादा जनसंख्या हम देखें तो कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश में है, यूपी में है। सेकंड नंबर पे कौन आता है, तो सेकंड नंबर की हम बात करें तो सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र आता है, महाराष्ट्र सेकंड नंबर पे आता है। एंड थर्ड नंबर पे हम देखें तो थर्ड नंबर पे बिहार आता है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि फोर्थ नंबर पे जनसंख्या के अनुसार चौथे नंबर पे भारत में कौन सा राज्य आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बीपीएससी के सदस्यों का कार्यकाल कितना होगा? जैसा कि आपको पता है कि बिहार का जो सुपर टेट होने वाला है वो बीपीएससी कंडक्ट कराएगी, तो इस वजह से आपको ये चीज़ें भी थोड़ा बहुत ध्यान रखना चाहिए। बीपीएससी के सदस्य जो होते हैं उनका कार्यकाल कितना होता है, उनका जो टेन्योर होता है वो कितने साल का होता है। ऑप्शन नंबर ए पाँच वर्ष या साठ वर्ष तक, छः वर्ष या बासठ वर्ष तक, तीन वर्ष या साठ वर्ष तक, या छः वर्ष या पचपन वर्ष तक। तो जो भी बीपीएससी का टेन्योर होता है वो छः वर्ष या बासठ वर्ष तक, मीन्स कि जो भी है, जो भी उसका मेंबर है वो या तो छः साल तक करे या फिर बासठ वर्ष तक। मीन्स कि अगर वो पाँच साल ही काम करता है और वो बासठ साल का हो जाता है तो बासठ साल पे उसको क्या हो जाएगा, रिटायरमेंट हो जाएगा, उसको रिटायरमेंट ले लेना है। तो छः वर्ष या फिर बासठ साल तक, which ever is earlier, जो भी पहले आ जाए तब उसका रिटायरमेंट हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा, महात्मा गांधी ने प्रथम सत्याग्रह बिहार के किस स्थान पर किया था? मैंने अभी बताया पहला सत्याग्रह कौन सा था? चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह बिहार के, यहाँ पूछा गया प्रथम सत्याग्रह जो है वो किस जगह किया गया था, बिहार के किस जिले में किया गया था? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चंपारण जिले में किया गया था। इसको चंपारण सत्याग्रह के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार राज्य की राजकीय भाषा क्या है? आपको मैंने पहले ही बताया कि हर राज्य की राजकीय भाषा, राजकीय पशु, राजकीय पक्षी सब होता है। मैंने सब कुछ आपको पहले ही डिस्कस कर लिया है, लेकिन राजकीय भाषा कौन सी है बिहार राज्य की? तो देखिए ऑप्शन नंबर ए है हिंदी और उर्दू, बी है हिंदी और भोजपुरी, सी है उर्दू और भोजपुरी, डी है संथाली और हिंदी। तो जो बिहार राज्य की अगर हम कहें तो आधिकारिक भाषा अगर हम कहें, ऑफिशियल लैंग्वेज हम कहें, बिहार राज्य की ऑफिशियल लैंग्वेज आधिकारिक भाषा कौन सी है? हिंदी है। इसके अलावा अतिरिक्त आधिकारिक भाषा यानी कि हम एडिशनल ऑफिशियल लैंग्वेज बोलें, एडिशनल ऑफिशियल लैंग्वेज, तो वो क्या है? उर्दू है। तो इस वजह से बिहार राज्य की राजकीय भाषा जो है वो हिंदी और उर्दू दोनों ही है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अफीम किससे प्राप्त होता है? अफीम आ, क्या होता है? इसे हम औषधि के रूप में प्रयोग करते हैं, नशे के रूप में भी बहुत लोग प्रयोग करते हैं, लेकिन इसको औषधि के रूप में भी प्रयोग करते हैं। अफीम बहुत जगह मना है अफीम का उत्पादन करना, लेकिन अफीम जो प्राप्त होता है वो किससे होता है? फल से, फूल से, पत्ता से या तना से। तो जो अफीम प्राप्त होता है वह किससे होता है? फल से होता है। अफीम का जो फल होता है उसको काट के उसमें से अफीम निकाला जाता है। इसके अलावा कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे कि अफीम बिहार राज्य के किस जिले में उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार के किस जिले में डोलामाइट खनिज पाया जाता है? डोलामाइट एक खनिज है, आपको ये बताना है बिहार के किस जिले में पाया जाता है? गया, पटना, सारण या भोजपुर। तो जो भोजपुर है यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। भोजपुर जिले में क्या पाया जाता है? डोलामाइट पाया जाता है। इसका दूसरा नाम है डोलोमिटिक, डोलोमिटिक चूना पत्थर। अगर हम देखें तो डोलेमाइट का दूसरा नाम क्या है? डोलोमिटिक चूना पत्थर भी इसको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? जैसे कि मैंने आपको इसके पहले बताया बिहार में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, तो लोकसभा की बिहार में चालीस सीटें हैं। इसके अलावा आपको बताना है राज्यसभा की कितनी सीटें हैं, बारह, चौदह, पंद्रह या सोलह। तो जो बिहार राज्य है उसमें राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो सोलह सीटें। हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 18, बिहार राज्य में, बिहार राज्य के उत्तर दिशा में कौन सा देश है? देखिए यहाँ देश पूछा है तो आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बिहार राज्य जो है वो किस देश की, मतलब किस देश की बाउंड्री को टच करती है, किस देश से अपना सीमा साझा करती है। तो अगर आप बिहार राज्य को देखें तो उसके उत्तर दिशा में कौन सा देश है? चीन, नेपाल, तिब्बत या भूटान। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा सही हो जाएगा। बिहार राज्य के उत्तर में कौन सा देश है? तो नेपाल देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार के किस क्षेत्र में मैथिली भाषा बहुतायत की में प्रचलित है? मीन्स कि बहुत ज़्यादा मैथिली भाषा किस क्षेत्र में बिहार के प्रचलित है? पाटलिपुत्र, तिरहुत क्षेत्र में, सारण क्षेत्र में या मगध क्षेत्र में? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो बिहार का तिरहुत क्षेत्र है उसमें क्या है, मैथिली भाषा बहुत ज़्यादा फेमस है। मैथिली भाषा के बारे में एक और चीज़ कही जाती है, बिहार राज्य की कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है? आपको पता है कि भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं शामिल है, उसमें से बिहार राज्य की कौन सी भाषा शामिल है? तो मैथिली, मगधी, भोजपुरी या इनमें से कोई नहीं। तो जो बिहार राज्य की मैथिली भाषा है वो किसमें शामिल है? भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल है। ये बात भी आपको ध्यान रखना है। तो ये हुए आज के टॉप 20 क्वेश्चंस। आपके कितने स्कोर आए हैं इसमें से 20 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा और कोई डाउट हो बिहार सुपर टेट से रिलेटेड या फिर इन क्वेश्चन से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में आप बिल्कुल भी पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अगर आप बिहार सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं तो इस पर सीडीपी की, करंट अफेयर की और gk की क्लासेस चल रही है, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप किसी भी टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा and thank you for watching.